Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे नल और टंकी के प्रश्नों की। नल और टंकी के प्रश्नों को आप दो से तीन सेकंड में सॉल्व कर देंगे, ऐसी ट्रिक मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, दो नल किसी टंकी को पाँच तथा छः घंटे में भर सकते हैं। यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएँ तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? इसी टाइप के क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इन्हें विदाउट पेन और पेपर के कैसे सॉल्व कर देंगे, बिल्कुल माइंड में ही सॉल्व कर देंगे। ऐसी ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, ना तो आपको पेन की जरूरत पड़ेगी ना ही पेपर की, आप माइंड में ही उसका सॉल्यूशन कर देंगे और दो सेकंड में आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको करना क्या होगा, दो नल दे रखे हैं और दोनों नल, एक नल उसमें से पाँच घंटे में भर रहा है टंकी को, एक नल छः घंटे में भर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो मान लीजिए एक नल है ए और एक नल है आपका बी। ठीक है, ए कितनी देर में भर रहा है, ए भर रहा है दोस्तों आपका पाँच घंटे में, और बी कितने में भर रहा है, बी भर रहा है आपका छः घंटे में। ठीक है दोस्तों, तो आपको करना क्या होगा, इन दोनों का जो घंटे में भर रहे हैं ए और बी का करना होगा आपको दोस्तों मल्टीप्लाई। मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ, ए इंटू बी करना होगा, मतलब दो नल हैं दोनों का आपको मल्टीप्लाई करना होगा, और नीचे क्या करना होगा, दोनों नलों को प्लस कर देना होगा, मतलब ए प्लस बी। यही दोस्तों क्या है आपका आंसर है, इसे आप समझ लीजिएगा, यही आपका आंसर है। कैसे, देखिए ए इंटू बी करेंगे क्योंकि एक नल ए है एक बी है, ए ये है और बी ये है। ठीक है दोस्तों, ए पाँच घंटे में भर रहा है, बी छः घंटे में, तो ए ये हो गया बी ये हो गया, दोनों का क्या करना है आपको मल्टीप्लाई कर देना है, मतलब पाँच मल्टीप्लाई बाई छः करना है और डिवाइड में क्या करना है, दोनों को प्लस करना है। क्यों करना है प्लस, क्योंकि दोनों नल एक साथ खोल दी जाए तो दोनों एक साथ काम करेंगे, तो इसलिए दोनों को आपको क्या करना है, प्लस कर देना, पाँच प्लस छः हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब आप इसे ऐड करें, पाँच छः कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह हो जाएगा। तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर। इसे आप और छोटा कर सकते हैं, कैसे, ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा सही बट्टे में। यदि आपका आंसर इस तरह से नहीं दे रखा है, सही बटे में दे रखा है, तो आप उसे सही बटे में बना लीजिए। ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, कितना बचेगा तीस में आठ बचेगा, तो दो सही आठ बटे ग्यारह, यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। यदि आपका आंसर इस फॉर्म में नहीं दिया गया है तो इस फॉर्म में दिया गया होगा सही बटे में, तो आप इसे सही बटे में बना लीजिए। यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। तो इसमें देखिए करना बस इतना है, जब आपको दो नल वाला क्वेश्चन दिया गया हो तो दोनों का आपस में क्या कर लेना, मल्टीप्लाई कर लीजिए, पाँच और छः को मल्टीप्लाई और दोनों को एक बार प्लस कर लीजिए, बटे में आपका आंसर आ जाएगा। तो ए इंटू बी करना है, ए इंटू बी और नीचे बटे में ए प्लस बी करना है। मान लीजिए इस क्वेश्चन की जगह आपको दूसरा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जैसे मान लीजिए एक नल एक नल है पाँच घंटे में भर रहा है और दूसरा नल दस घंटे में भर रहा है। ठीक है, तो दोनों नल मिलके कितने समय में टंकी को भर देंगे, तो दोनों को क्या करना होगा, दोनों का कर दीजिए मल्टीप्लाई, पाँच दही कितना हो जाएगा पचास, और दोनों को ऐड कर दें कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब इसे काट लीजिए, ये कट जाएगा आपका, देखिए पाँच या पंद्रह, और ये कट जाएगा आपका पाँच से दस बारी कट जाएगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका दस बटे तीन हो जाएगा। ये आपका आंसर नहीं दिया गया है तो आप इसे कैसे आंसर बना लेंगे, ये हो जाएगा आपका तीन सही एक बट्टे तीन, यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा तीन से एक बटे तीन, तीन या नौ और एक दस बटे तीन हो जाएगा। तो इस फॉर्म में आंसर नहीं दिया गया तो आपका आंसर सही बटे में दिया गया होगा इस फॉर्म में, तीन सही एक बटे तीन। ठीक है दोस्तों, तो आपको सीधा सीधा आपको देखिए करना क्या होता है इस क्वेश्चन में, सीधा सीधा क्वेश्चन यही है, जो आपको टाइम दे रखा है उसे आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर लीजिए, पाँच छिंग तीस हो जाएगा। शॉर्ट तरीके इसकी यही है, पाँच छिंग कर दीजिए तीस डायरेक्ट, और क्या करके दोनों को एक बार जोड़ दीजिए डायरेक्ट ग्यारह, बस आपका आंसर आ गया। बिल्कुल ना तो आप इसे सॉल्व कीजिए ना ही आप इस तरह से, ये मैंने आपको पूरा समझाने के लिए यहाँ पर सॉल्व किया है कैसे कैसे करना है, नहीं तो आप डायरेक्ट पाँच छः तीस कर दिया और पाँच छः ग्यारह कर दिया बटे में, यही आपका आंसर हो गया। ऐसे नहीं दिया गया है तो आप इसे सही बटे में कैसे करेंगे, ग्यारह दूनी बाईस, आठ बचेगा, दो नीचे क्या हो जाएगा ग्यारह, तो दो से आठ बटे ग्यारह, ये आंसर हो जाएगा, नहीं तो ये आंसर हो जाएगा। डायरेक्ट उंगलियों से, उंगलियों से मुंह जवानी आप उसका आंसर कर देंगे माइंड में ही विदाउट पेन और पेपर के। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये पूरा कंसेप्ट आपकी समझ में आ गया होगा। आप देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन, ये दोस्तों अलग क्वेश्चन है, ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन है। दो नल एक टंकी को आठ मिनट में भर सकते हैं, उनमें एक अकेला उसे चौबीस मिनट में भर सकता है, तो दूसरा नल टंकी को कितने समय में भरेगा। इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो हमने पहला क्वेश्चन बताया था वो अलग था, ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन है। इसमें दो नल आठ घंटे में आठ मिनट में भर रहे हैं और इसमें से ए अकेला मतलब एक नल अकेला चौबीस मिनट में भर देता है, दोनों नल मिलके आठ मिनट में भर देते हैं, एक नल अकेला चौबीस मिनट भर देगा तो दूसरा कितने समय में भरेगा, ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए इसे करने के लिए बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, जो पहले था वही है, बस इसमें थोड़ा सा चेंज है। थोड़ा सा चेंज क्या है दोस्तों, इसे देख लीजिए। ये दो समय दिए गए हैं, दोनों को आप इसको मल्टीप्लाई करना है जैसे हमने पहले किया था, तो आठ मल्टीप्लाई बाई चौबीस कर देंगे। ठीक है दोस्तों, आठ मल्टीप्लाई बाई चौबीस कर दिया। अब देखिए बटे में क्या करना होगा, हमने पहले क्या किया था, पहले क्वेश्चन में दोनों को हमने प्लस कर दिया था, ये ए हो गया, ये बी हो गया और नीचे को प्लस कर दिया, लेकिन इसमें ए और बी दोनों का टाइम आठ है। आप समझेंगे ए मतलब दो नल है ए और बी, और दोनों का टाइम कितना है आठ है, है कि नहीं, दोनों का टाइम आपको आठ है। जिसे यहाँ पर समझा देता हूँ, ए प्लस बी दे रखा है और दोनों का टाइम आठ दे रखा है, ठीक है, और जिसमें से ए अकेले का टाइम कितना दे रखा है, चौबीस दे रखा है, ए अकेले का टाइम चौबीस दे रखा है। ए और बी दो नल हैं, दोनों आठ मिनट में भर रहे हैं, ए और बी दोनों आठ मिनट में भर रहे हैं, इसमें से ए अकेला, एक अकेला चौबीस मिनट भर रहा है, मान लीजिए ए अकेला चौबीस मिनट भर रहा है, तो बी कितने समय में भरेगा, तो ए अकेला आप चौबीस मिनट में भर रहा है, ए और बी दोनों आठ मिनट में भर रहे हैं, लेकिन ए अकेला उसे चौबीस मिनट में भर रहा है, ए अकेला कितने में भर रहा है, चौबीस में, तो देखिए ए और बी आठ में भर रहे हैं, ए अकेला चौबीस में भर रहे हैं, ठीक है, तो ए और बी में से ए को माइनस कर देंगे तो बी का काम बचेगा अकेला, तो बी अकेला उसे कितने समय में भरेगा ये आपसे पूछा गया है। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों, ज़्यादा में से कम को माइनस कर देंगे, मतलब चौबीस में से आठ को माइनस कर देंगे। इसमें यही ट्रिक है दोस्तों, आपको क्या करना होगा, चौबीस में से माइनस कर देंगे आठ को। जब आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया जाए, दो नल एक टंकी को इतने मिनट में या इतने घंटे में भर रहे हैं और ए अकेले का टाइम दे रखा है इतने मिनट में या इतने घंटे भर देगा, तो दूसरा नल कितने समय में भरेगा। तो इन दोनों का कर लीजिए मल्टीप्लाई, ठीक है दोस्तों, इन दोनों का कर लीजिए मल्टीप्लाई और नीचे ज़्यादा में से कम को आपको माइनस कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ देखिए चौबीस का आठ से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे, चौबीस का आठ से मल्टीप्लाई हो जाएगा वन नाइन्टी टू हो जाएगा और डिवाइड में कितना हो जाएगा, चौबीस में से आठ जाएंगे तो सोलह हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। अब इसे काट लीजिए, ये कट जाएगा चार चौके सोलह और ये चार से कट जाएगा चार चौके सोलह, तीन बचेगा बत्तीस हो चार अट्ठे बत्तीस से हो जाएगा दोस्तों अड़तालीस बट्टे चार। अब देखिए चार से फिर से ये कट जाएगा बारह बारी, तो देखिए दूसरा नल टंकी को कितने समय भरेगा, बारह मिनट में भरेगा। कितने में भरेगा दोस्तों, बारह मिनट में भर देगा दूसरा नल। पहला नल चौबीस घंटे में, दूसरा नल बारह मिनट में, और ए और बी दोनों करेंगे तो आठ मिनट में हो जाएगा काम, ठीक है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। आपने करना क्या है, जब दो नल एक साथ काम कर रहे हैं वो टाइम लिख लिया, ए अकेला कितने समय में कर रहा है दोनों का, मतलब इन दोनों का आपको मल्टीप्लाई करना है और ज़्यादा में से कम को माइनस कर देना है जब एक नल उसे कितने समय भरेगा, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है ए, बी और सी किसी टंकी को 10, 15, 12 मिनट में भर सकते हैं, यदि तीनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। ये दोस्तों टाइप थ्री का क्वेश्चन है। इसमें तीन व्यक्ति दिए गए हैं ए, बी, सी। हमने पहला क्वेश्चन दिया था उसमें ए और बी दो थे, दूसरे में भी ए और बी थे, लेकिन इसमें तीन दे दिए गए हैं। तो इसे देखिए कैसे सॉल्व करना है, तरीका वही आपको करना क्या होगा। हमने क्या किया, दो व्यक्ति थे, दोनों का टाइम दे रखा, दोनों का मल्टीप्लाई किया था। इसमें तीन दे रखे हैं तो तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए मैं आपका कंसेप्ट आपका पूरा समझा देता हूँ। A multiply by B multiply by C करेंगे, ठीक है दोस्तों। और बटे में आपको कैसे लेना है, बटे में देखिए कैसे लेंगे, बटे में लेंगे ए और बी का मल्टीप्लाई करेंगे सबसे पहले, ए और बी का करेंगे मतलब ए इंटू बी, फिर प्लस करेंगे, मतलब तीनों को प्लस करना है मल्टीप्लाई करके। ए और बी का मल्टीप्लाई करेंगे फिर प्लस करेंगे, फिर देखिए फिर ए और सी का मल्टीप्लाई करेंगे, ए इंटू सी प्लस करेंगे, फिर बी और सी बचेगा तो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे बी सी का, बी इंटू सी हो जाएगा। अब देखिए ए बी सी लिख लेंगे मल्टीप्लाई में, ए कितना दे रखा है दस मल्टीप्लाई बाई पंद्रह मल्टीप्लाई बाई बारह लिख लिया। अब देखिए बटे में कितना दे रखा है, ए इंटू बी मतलब दस इंटू दस इंटू पंद्रह ही तो, तो दस इंटू पंद्रह हम डायरेक्ट लिख लेते हैं, दस पंद्रह का मल्टीप्लाई होता है एक सौ पचास प्लस डायरेक्ट लिख लिया। फिर ए सी मतलब दस और बारह का मल्टीप्लाई होता है एक सौ बीस, ये भी हमने डायरेक्ट करके लिख लिया। और देखिए बी सी बचा है मतलब पंद्रह बारह का मल्टीप्लाई होता है एक सौ अस्सी, हमने ये भी लिख लिया डायरेक्ट। अब देखिए इनको क्या कर देना है, इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऊपर वाली संख्या का मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऊपर वाली संख्या का मल्टीप्लाई आएगा। देखिए पंद्रह का दस में करेंगे डेढ़ सौ, डेढ़ सौ का जब बारह में करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों अट्ठारह सौ।
अठारह सौ हो जाएगा। इन सबको ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा दोस्तों एक सौ बीस, एक सौ बीस और एक सौ अस्सी, ये कितना हो जाएगा तीन सौ, तीन सौ डेढ़ सौ, ये हो जाएगा चार सौ पचास। अब देखिए एक जीरो से यहाँ पर एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए पंद्रह से इसे काट देंगे, ये हो जाएगा पंद्रह तीन पैंतालीस और ये कट जाएगा पंद्रह एकम पंद्रह, तीन बचेगा, तीन पंद्रह दूनी तीस, तो ये हो जाएगा दोस्तों बारह बट्टे तीन हो जाएगा। तो तीन से जब इसे काट देंगे तो कितनी बारी कट जाएगा, चार बारी कट जाएगा। तो देखिए आपसे पूछा गया चार बारह मिनट में भर सकते हैं, तो आपको पूछा गया तीनों मिलकर एक साथ कितने समय में भर देंगे, तीनों मिलकर भर देंगे दोस्तों चार मिनट में। इनका टाइम दे रखा है दस पंद्रह बारह मिनट और तीनों यदि एक साथ करेंगे काम को तो चार मिनट में कर देंगे। यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए आप इसे डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं, ये पूरा लिखने की आपको ज़रूरत है ही नहीं। आप इसे डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं कि तीनों का आपको मल्टीप्लाई करना है, ट्रिक आपकी समझ में आ गई, तीनों का आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए। तीनों का डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह का दस में करेंगे डेढ़ सौ और डेढ़ सौ का जब बारह में करेंगे तो अठारह सौ हो जाएगा। डायरेक्ट कर दीजिए ऊपर अठारह सौ हो जाएगा। फिर ए का बी में करेंगे, ये पंद्रह का दस में करेंगे डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है, प्लस फिर इसका इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा बारह ढाई एक, एक सौ बीस हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा प्लस फिर इन दोनों का कर दीजिए हो जाएगा आपके एक सौ अस्सी। डायरेक्ट कर दीजिए, इतना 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 लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहीं पर डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर नीचे, माइंड में ही कर देंगे विदाउट पेन पेपर के, ठीक है दोस्तों। ये कर लिया आपने। अब देखिए अठारह सौ हो गया, अब डिवाइड में क्या बचेगा, इन सबको ऐड कर दीजिए एक सौ बीस एक सौ अस्सी तीन सौ और ये हो जाएगा चार सौ पचास। एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, पंद्रह थी पैंतालीस कट जाएगा और ये ये कट जाएगा दोस्तों आपका बारह बारह, तो ये बचेगा आपका बारह बट्टे तीन, तीन से इसे काट दीजिए कितने हो जाएगा चार। तो आपको बस इतना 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 करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहीं पे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए। यदि कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया है तो डायरेक्ट यहीं पे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपकी समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको आगे एक और क्वेश्चन बताने वाला हूँ जिसमें दिया जाता है ए और बी किसी टंकी को भर रहे हैं लेकिन सी खाली कर रहा है। मतलब दो नल होते हैं भरने वाले और एक नल होता है साथ में खाली करने वाला। तो उस टाइप का क्वेश्चन यदि आपसे पूछ लिया जाए तो उसे आप कैसे सॉल्व करेंगे, ट्रिक आपकी यही रहेगी, बस उसमें थोड़ा सा चेंज है। तो उसी क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। देखिए आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे, नल ए एवं बी किसी टंकी को 10 मिनट एवं 15 मिनट में भर सकते हैं जबकि सी उसे 12 मिनट में खाली कर सकता है। दोस्तों आप क्वेश्चन को देखेंगे, बिल्कुल पहले वाला क्वेश्चन है, इससे पहले जो क्वेश्चन देखा था बिल्कुल वही है। ए बी सी तीन वैल्यू दे रखी है, 10 15 12 मिनट तीनों टाइम दे रखे हैं। लेकिन पहले वाले क्वेश्चन में था ए बी और सी तीनों मिलकर टंकी को भर रहे थे, लेकिन इसमें क्या दे रखा है, ए और बी टंकी को भर रहे हैं लेकिन सी उसे 12 मिनट में खाली कर सकता है। तो सी हो है उसमें खाली करने वाली टंकी और ए और बी है दोस्तों भरने वाली टंकी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी कैसे सॉल्व करेंगे आप देख लीजिए। यदि तीनों नल एक साथ खोल दिए जाएं, मतलब ए और बी भी खोल दिया जाए भरने के लिए और सी भी खोल दिया जाए खाली करने के लिए, तो टंकी कितने देर में भर जाएगी।
तो देखिए ट्रिक आपको पता है, ट्रिक में क्या है, A multiply by B multiply by C दे रखा है। डिवाइड में देखिए आपको क्या करना होगा, आपको डिवाइड में बस इतना सा ध्यान रखना है। डिवाइड में आपको जो ए और बी आपकी भरने वाली टंकी हैं उन्हें आप पहले मल्टीप्लाई कर लीजिए। जो भरने वाली टंकी हैं ए और बी हो, चाहे बी सी हो, चाहे ए सी हो, भरने वाली टंकी को आप पहले मल्टीप्लाई कर लीजिए और उसे क्या लिखना है, माइनस में लिखना है बाद में। ठीक है दोस्तों, मतलब ए इंटू बी को क्या लिखना है आपको, माइनस करके लिखना है लास्ट में। जो भरने वाले टंकी है उसे माइनस करना है। ठीक है दोस्तों, तो ए और बी भरने वाले इनका मल्टीप्लाई कर दिया, बचा क्या, ए और सी बचा, तो A C, A multiply by C हो गया, प्लस अब बचा क्या, बी सी बचा, तो बी मल्टीप्लाई बाई सी हो जाएगा, और जो भरने वाली है उसे माइनस करके पीछे लिख दीजिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए आपकी समझ में आ गया होगा। ए कितना है, ए है आपका दस, मल्टीप्लाई बी है आपका पंद्रह, मल्टीप्लाई सी है दोस्तों आपका कितना, बारह दे रखा है, सी आपका बारह है। डिवाइड में आपको क्या करना है, ए सी कितना दे रखा है, ए और सी कितना दे रखा है, दस बारह, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, दस और बारह का मल्टीप्लाई हो जाएगा दोस्तों एक सौ बीस, प्लस बी सी कर दीजिए, बी और सी कर दीजिए, पंद्रह और बारह का मल्टीप्लाई हो जाएगा दोस्तों, पंद्रह का मल्टीप्लाई बारह से पंद्रह दाई डेढ़ सौ, ये हो जाएगा एक सौ अस्सी। ठीक है दोस्तों, अब माइनस में करना है ए बी, तो माइनस में जब ए बी करेंगे दस का मल्टीप्लाई पंद्रह से पंद्रह दाई होता है दोस्तों डेढ़ सौ, इसे कर देना माइनस। जो भरने वाले नल हैं उन्हें आपको पीछे लिखना है माइनस करके, बस इतना चेंज करना है। और जो खाली वाला है वो खाली वाला है, जो टंकी को खाली कर रहा है उसका मल्टीप्लाई करके आप आगे लिखिए ए सी और बी सी। ठीक है, अब देखिए इनका मल्टीप्लाई करेंगे दस पंद्रह बारह का सिंपल सा जो पहले आया था वही आ जाएगा। पहले कितना आया था अट्ठारह सौ, तो अभी भी अठारह सौ ही आएगा। इनको प्लस कर दीजिए एक सौ बीस और एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। एक सौ बीस और एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ हो जाएगा। तीन सौ से माइनस कर देंगे दोस्तों डेढ़ सौ, ये डेढ़ सौ माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, देखिए इधर लिख देते हैं अट्ठारह सौ माइनस का तीन सौ में से डेढ़ सौ चला जाएगा तो डेढ़ सौ बचेगा। एक जीरो से यहाँ पर दोस्तों देखिए एक जीरो कर चला जाएगा तो पंद्रह से इसे काट दीजिए, पंद्रह से कितने, पंद्रह एकम पंद्रह, तीन बचेगा, तीस हो जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों बारह। यही क्या हो गया दोस्तों आपका आंसर। तो कितनी देर में तीनों नल एक, एक साथ खोल दिए जाए तो बारह मिनट में टंकी भर जाएगी। ए और बी टंकी को भर रहा है लेकिन सी खाली कर रहा है, तो तीनों टंकी एक साथ खोल दी है, भरने वाली भी और खाली करने वाली भी। तो इस टाइप का क्वेश्चन यदि आपसे आ जाए तो आप उसे चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। देखिए इतना सब कुछ करने की जरूरत नहीं है, यदि आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया तो आप डायरेक्ट यहीं पर मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखिए यहीं पर मल्टीप्लाई आप कैसे करेंगे मैं करके दिखा देता हूँ। दस और बारह पंद्रह का मल्टीप्लाई कर देंगे, ऊपर ही तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तीनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा दोस्तों अठारह, अठारह सौ हो जाएगा। फिर देखिए आपको क्या करना है, जब सी है कोई खाली करने वाला है तो ए और बी का मल्टीप्लाई जो भरने वाली टंकी उनका मल्टीप्लाई करके पीछे लिख दीजिए, मतलब दस और पंद्रह का मल्टीप्लाई कितना हो गया, ये हो जाएगा डेढ़ सौ से माइनस करके आप पीछे लिख दीजिए। ठीक है, अब ए और बी का मल्टीप्लाई कर दीजिए, ए और बी का कितना रखा, ए और बी का मल्टीप्लाई करके हमने पीछे लिख दिया। अब ए सी का कर दीजिए, ए सी का कितना हो गया, ये हो गया एक सौ बीस, तो एक सौ बीस प्लस का बीसी का कर दीजिए, पंद्रह के हो जाएगा दोस्तों एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी हो गया। आप सिंपल साइज से कर देंगे, काट लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए अट्ठारह सौ डिवाइड में एक सौ बीस और एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा तीन सौ माइनस के डेढ़ सौ। आप डायरेक्ट यहीं पे माइनस कर सकते हैं, ये स्टेप मैंने और बढ़ा दिया है अठारह सौ, ये हो जाएगा आपका एक सौ पचास, तो जीरो से जीरो कैंसिल, ये कट जाएगा दोस्तों बारह बारी, तो ये आपका आंसर हो जाएगा इतना। तो इतना सब कुछ मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको इसलिए समझाया है ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो और क्लियरली आपको समझ में आए। अब आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया है तो आप वैल्यू को देखकर ही उसका आंसर कर देंगे, माइंड में ही सॉल्यूशन कर देंगे, नहीं तो आप कॉपी पेन का इस्तेमाल करेंगे तो दो से तीन सेकंड आपको लगेगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।